नमस्कार MSC first semester MSC previous chemistry के समस्त छात्रों का जो online mathem से इस class में जुड़ रहे हैं इस class को देखेंगे इस class में समझने का प्रियास करेंगे उनका स्वागत करते हुए मैं यह बता दूँ यह class chemistry के previous के first semester के छात्रों के पांचमे पेपर से संबंदित है पांचमे पेपर आपका mathematics for chemist जो उन छात्रों के लिए है जिनकी biology background रही graduation में उनको mathematics के concept से परिचे कराना और उन concepts का chemistry में कहां कैसे application है कहां कैसे अनुप्योग है कहां कैसे उप्योग है उसको थोड़ा सा समझाना इस paper के content का हिस्सा है इसी बात को ध्यान में रखते हुए सारी presentations यह record की गई है आपके syllabus के हिसाब से यह presentation statistics की है statistics सांखिकी से संबंधित जिसमें कुछ statistics के simple आपके formula कुले simple आपके concepts उनसे परिचे कराया जाएगा प्लस उनका chemistry में laboratory में कहां कैसे क्या उप्योग हो सकता है वो चीज उससे भी आपका परिचे कराएंगे कि मैं किशोर अरोड़ा कैमिस्ट्री में प्राध्यापग हूं गौवर्मेंट पोस्टेजविट कॉलेज दतिया में फिजिकल केमिस्ट्री डील करता हूं और मेरे जो content मैंने प्रेजन पिछली प्रेजंटेशन और इस वाली प्रेजंटेशन में जो भी प्रेजंटेशन दी हैं उनकी reviewer ये team सामने इस स्लाइड में flash हो रही है इनका अभार व्यक्त करते हूं मैं प्रेजंटेशन शुरू कर रहा हूं जो description of topic इस presentation में है उसके बारे में चर्चा कर लें मैं आपको बता चुका chemistry का subject MSC previous class first semester fifth paper fifth paper a fifth paper which is meant for the students who have pursued biology in their graduate undergraduate level जिनके पास graduation में biology थी उनके लिए ये paper है उसका ये अंतिम portion इस presentation के बाद मैं समझता हूं statistics से संबंधित जो important जो चीजें हैं जो syllabus में mention है प्लस जो आपके laboratory में उपयोग में आ सकती हैं जैसे measurement of central tendencies central tendencies जैसे mean, median, mode आदी measurement of dispersions जैसे standard deviation, mean deviation आदी regression analysis मतलब least square feet correlation coefficient के संबंध में calculation कैसे इस से आपका परिचे होगा mean अर्थात average arithmetic mean simply अगर आपका raw data है n items से x1 x2 x3 xn सभी को जोड दीजिए upon n कर दीजिए तो submission x by n से आप निकाल सकते हैं frequency के आधार पे कितनी बार x items appear हो रही हैं तो आप इस formula से भी arithmetic mean आप निकाल सकते हैं f1 x1 plus f2 x2 plus up to fn xn means summation fx upon n इसी तरीके से जहां n क्या है f1 plus m f2 plus up to fn मतलब total of frequency short cut method क्या है m हम एक arbitrary assume mean लेकर के चलें a तो m क्या होगा summation fd is the dispersion from assume mean upon summation fd upon n तो इसके और भी एक short cut method assume mean के साथ ये नीचे दे रखा है m is equal to a plus summation f u fn upon n into i i is the class interval जो आपका है उसके हिसाब से ये express किया था पिछले उसमें dispersion क्या है assume mean से किसी एक value का अगर mean हमें इस distribution का निकालना है यहां पर अगर आप देखें तो इससे आपको ज्यादा किसपश्ट होगा data दे रखा है class 0-11, 11-12, 22-33 classes और इसमें frequency इसाब में दे रखती है इस class की mid value x जैसे पिछले उसमें slide में x का formula में जिकर था जीरो से 11 तक का mid value 5.5, 11-22 तक का 16.5 and so on so forth यह आपकी mid value आ गई यह frequency है frequency आपने note कर ली total of the frequency कर दिया इसके बाद जो डी है dispersion है एक से mid value का तो यह अपने आपने यह निकाल लिया जीम में लिया 38.5 और इसी dispersion निकाल लिया minus 33 minus 22 minus 11 0 11 12 तो यू निकाल लिया यू इस class interval क्या है 11 का difference है 11 से डिवाइड करके यह आपका यू आपके पास आ गया minus 3 minus 2 minus 1 0 1 2 तो अब आपके पास इसको जब मुटिप्लाइ करके समेशन पूरा निकाल लेंगे यू लिगेट तो solution क्या जाएगा assumed mean यह है class interval यह है जब इसमें substitute कर दिया assumed mean और यह का पूरा एंड एक समेशन एंड मीन summation of frequency X03 interval 11 तो solve करेंगे तो यू इसमें 32.306 this is the mean of that data median की बात करें तो एक group data का mean हमने निकालने की बात करी लेकिन अगर आपका एक raw data है simply तो उसमें क्या है उसमें कैसे मीन निकालेंगे simple आप जो items है जो data है उसको एड करते जाए number of items से divide कर दो उस तरीके से भी you can calculate simple arithmetic mean median का यह formula दे रखाया आपका class interval low is the L is the lower limit of median class and small f is the upper frequency of median class और यह f आपका वही total of frequency जी एक्सप्रेस कर रखता है median class का i class interval की width मतलब कितना है interval और when total of frequency odd है equal odd है and equal है सभी तो and one by two and plus one items की तो उसका medium आप plus one के निकाल सकते हैं यह mode का formula है मोड का formula भी यहां पर express कर रखा है where L is lower limit of the modal class f and f minus one means जो आपकी class थी उससे पहले वाली class की frequency f one means उससे उस class की frequency preceding class और यह falling class और width of the class class interval यह आई आपका रही रखा है that is modal class का है class having maximum frequency यह एक्स्प्रेस कर रखा है इससे भी यू with the help of this formula you can calculate यह mode क्या होगा कुछ example के माध्यम से हम यहां समझने का प्रयास करते हैं जैसे यहां एक raw data दे रखा है 0 1 6 7 2 3 7 6 6 यह सब raw data है तो यहां पर simple arrange करें इसमें six occurs five times पांच बार छे इसमें आया account करके देखें बाकी no other item कोई other item पांच बार नहीं है या पांच से ज्यादा बार नहीं है तो मोड इसका क्या हो जाएग अच्छी simply six तो raw data अगर दे रखा है तो उसका मोड इस तरीके से भी निकाल सकते हैं मोड अगर आपको वैसे निकालना है जैसे यह आपको group data दे रखा है यह class intervals के साथ और यह frequency दे रखी है उसकी कितने तो simply formula में आप substitute करके यहां पे L is 21 model class जो है उसके इसका lower limit 21 है F is 72 उसकी frequency 72 है F-1 उससे पहले वाली class की frequency 36 है F-1 is 51 उससे बाद वाली class की frequency 51 है I is 7 अगर आप इसमें देखें class interval किसी भी class का देखें साथ है जब इसमें substitute कर देंगे you will get mode is equal to 25.4 तो इस group data का जो mode आएगा that is 25.4 values F की F-1 की F1 की L की I की substitute करने के बाद इसको solve किया इन central tendencies के थोड़ा सा परिचे आपको दिया इन से आपका परिचे होना चाहिए आपका तारुक होना चाहिए आप इनको calculate raw data के लिए या group data के लिए कर सकें क्योंकि कई भार कई examples lab में ऐसे आते हैं जहां हमें average में देना पड़ता है result mean निकाल के result express करना पड़ता है अपनी file में measure of dispersions, deviation, mean deviation and standard deviation, mean deviation को उसका दूसरा नाम average deviation भी ही में क्योंकि average जो आपनी निकाली उससे deviate कैसे कर रहा है और गूसरा standard deviation तो पहले MD की बात करें mean deviation की बात करें mean deviation का formula आपका यह है one upon n where n is the number of items total f is frequency x minus m capital M is taken as mean or median or mode central tendency किसी data की M है चाए mean है चाए median है चाए mode है उससे एक एक का deviation निकाल करके उसके f से multiply करके sum करके one upon n कर देंगे तो mean deviation निकला है for example एक discuss करके देखते हैं यह data है मेरे पास group data classes मैंने लिख ली मिडवेली उनकी x लिख ली f frequency दे रखी है हमने इसकी लिख ली अब x minus यह हमने इसको लिख लिख जूम में यह मीन पहले निकालने के लिए process किया यह अपने यू निकाल लिया f unique color u is x minus 15 upon 6 6 is the class interval fu निकाल लिया x minus m निकाला means mean से कितना difference है और f से multiply करके जो है यह column उसको express कर रहा है assumed mean is 15 arithmetic mean आपका यह 14 प्रॉक्स यह फर्मूल में रखके आ गया तो mean deviation क्या हो जाएगी one by n summation simply f x minus n यह simple जो हां से पिछली टेबल में values है उनको substitute करते हुए total number of items total of frequency आपकी 44 जैसे आ रही है इसको जब आप करेंगे you will get 6.3 तो 6.3 is the mean deviation of for this data तो standard deviation की बात करें standard deviation का भी formula इस example के माध्यम से ही आ जाएगा आपके सामने दूसरा जो dispersion है deviation standard deviation यह हमें class interval दे रखा है wages दे रखी है in rupees या जो भी आप कहले number of person हम यह frequencies दे रखी है table पूरी इसका standard deviation अगर हम निकाल की बात करें तो mid value उसकी निकाली यह column आ गया mid value frequency आपकी यह है यू निकाला यू इसमें से 105 बदल यह हमने है mid value इसको 105 को ए माल लिया assume माल लिया 10 नीचे अपाउन 10 किया क्योंकि class interval 10 है तो यह column अपने पास आ गया minus 3 minus 2 minus 1 0 1 2 3 4 frequency का total यह आ गया number of items n हो गए f u f को u से multiply करके यह column आ गया f u का total यह आ गया इस पूरे column का f u square यह आपके पास आ गया अब standard deviation sigma से जिसे प्रदर्शित करते हैं वो है under root 1 upon n summation f u square table ने पीछे निकाल रखा है minus summation f u upon n का whole square into y जो values पीछे दे रखी उनको मैंने incorporate किया 1 upon n भी n किया incorporate किया n है 230 f u square is 753 पर ये f u is 125 इसका पूरे का square into 10 class interval is 10 i जब इसको solve करेंगे then i will get 17.3 this is standard deviation sigma value तो कई experiments जो हम laboratory में physical chemistry में कहीं करते हैं जहां data reporting अपनी होती है वहां पर deviation भी रिपोर्ट करना पड़ती है standard deviation तो इस सूत्र से इस फार्मूले से we can calculate एक important concept जिससे हमें परिचित होना चाहिए that is least square fit curve fitting हम फिजिकल केमिस्ट्री की लैब में एक्सपेरिमेंट करते हैं experimental data आता है कोई भी से फर एक्जांपल लेंबर्ट बियर लाव एरिफाई कर रहें से फर एक्जांपल हम काइनिडिक्स का कोई problem solve कर रहें काइनिडिक्स मिथाइल एसीटेट का hydrolysis हम study कर रहें तो उसमें जो आपकी absorbance और concentration के बीच का जो graph है that should be a straight line या हम आपका उसमें जैसे काइनिडिक्स में बात करें काइनिडिक्स में तो जैसे y is equal to mx plus c की form में equation में आ गया वो integrated rate law दो terms के बीच में जब हम graph plot करते हैं k को rate constant को find out करने के लिए तो अमारे को straight line मिलना चाहिए स्टेट लेंड नहीं आती थोड़ा सा deviate करते हैं points अब वहां पर हमें teacher कहते हैं कि least square fit method से आप slope और intercept निकालिए और best fit line curve fit लगाते हुए आप best fit line draw कर दीजिए और फिर आप यहां वो फिट कर फिटिंग का express कर रखा है y को आप express करते हैं a plus b x plus c x square up to k xn अगर यह variables आपके हैं अलग-अलग x1 x2 y1 y2 अपको यह सब अलग-अलग तो यह कर फिटिंग कर सकते हैं तो समेशन नॉर्मल एक्वेशन का समेशन y is equal to ma plus b समेशन x स्टेट लाइन एक्वेशन इस तरीके से रहती है तो इसमें when n is 1 when n is 2 तब second degree की parabolic equation वो अगा जाती है तो हम basically हम इसमें बात करेंगे simply यह normal equation आती हम parabolic equation की ना देखते हूं हम नॉर्मल equation की बात करें तो हम y is equal to a plus b x y is equal to m x plus c वाली की बात ही करें तो हमारे को curve fitting कैसे express करनी इस example से समझते हैं x y data दे रखा यह x के corresponding y points है straight line कैसे होंगी तो formula में जैसे हमें slope और intercept उसके लिए निकालना है formula substitute करने के लिए x और y data x square चाहिए x y multiplication चाहिए यसी इसमें यह आपको express कर रखा है summation x y और x square का summation यह चाहिए यह करते हैं कि हमने निकाल लिया m 5 है x 10 submission x 10 है y इतना है submission y इतना है submission x square इतना है submission x y इतना ही आपका कर लिया इनको values को substitute कर दें तो हमारे पास a और b हम solve करके निकाल सकते है a is 72 b is इतना तो y जो आपकी आ जाएगी तो required line होगी y is equal to this much यह आपकी straight line equation आगी इसके आधार पे हम उस जो data था उस data की curve fitting express कर सकते हैं और straight line find out करके best possible best fit line draw कर सकते हैं इसको मैं फिर से कहूंगा इसको practice करिएगा आपके जो physical chemistry के most of the experiments में यह slope और intercept निकालके best fit line draw करने का concept सामने आता है आपको practice वहाँ पे करनी है वहाँ से practice करेंगे तो आपको समझ में आई इसी तरीके से एक statistics में एक concept correlation का आता है जो data हम experimentally xy variables हम ले करके चलते हैं माली जी x is independent variable y उसको उपर dependent variable है say for example Lambert beer log का ही experiment हम ले ले concentration x है उसको उपर dependent y absorbance है तो उनमें आपस में correlation क्या रहेगा इंक्रीज होते है तो इंक्रीज हो रहा है क्या से रहेगा उनमें आपस में correlation क्या है उसको हम to efficient के माध्यम से express कर सकते हैं अब देखते हैं this is the formula for correlation correlation के बारे में यह formula आप ध्यांस देख लेंक्स यह मैं करसर इसके उपर correlation के बारे में चीज़ आपको बता दूं correlation अगर perfect होगा तो 100% means correlation के maximum value 1 जा सकती है अधर points में ही रहेगा हमेशा और perfect नहीं है तो उससे सकंब 1 से कम रहेगा तो यहां पर एकस एकसबार एकस जो data है उसका डाइशन है उसके mean से X बार से Y जो data है उसका जो भी हम consider कर रहें एकस वाई उसका वाई बार mean है उससे deviation है कितना है y bar से तो मलब पहले average निकालनी है फिर उसका आपका यह dx और dy जो एक्सप्रेस कर रखने हैं निकालनी है उनका square करना है उनका summation करना है फिर इस formula में रखना है तो we'll get the correlation coefficient इसको एक example से समझने का प्रयास करते हैं यह xy data हमको को भी experimental दे रखा है एक्स अटार चात्र चात्र नाइंटी येट पक्चेस पिचात्र ब्यासी नबेच पासट पैंसर नंतालेस वाई उसके corresponding 84 51 91 68 62 68 53 57 हमने फार्मूले में जो डिमांड है उसके हिसाब से calculations करनी है मैंने इसको tablet form में इस तरीके से कर लिया सारा x लिख लिया submission x कर दिया y सारे data लिख लिया corresponding submission y कर दिया submission x मेरे पास 650 आया submission y मेरे पास 660 आया इसका x का mean जो निकाला वो 65 था एक्स एवरेज 65 था और y का mean जो निकाला वो 66 था अब x माइनस x बार y माइनस y बार हमने किया तो हमारे पास यह dx वैलियू आगी बदलब 38 माइनस 65 32 36 यह सारा कॉलम इसी तरीके से घैल्कुरीट कर लिए और ऑई का जो है उसी तरीके से इBRा-माइनस वाई बार किया वाई बार din 6 नशिए mitä और श्रूरासी चॉरासी माईनस ही तारहın यह आपका आ गया जो dx जो है, deviation जो है, x की, उसका square करना है, तो उसका square करके हमने 13 का square, 169, minus 29 का square, 841, 33 का square, ये, पूरा ये column हमने डवलप कर लिए, उसी तरीके से dy का, हमें जो y वाला data है, उसका भी square, dy वाला जो है, उसका भी 18 का square, ये, minus 15 का, ये, 25 का, ये, इस सारा ये column डवलप कर लिए है, अब एक हमें चाहिए, dx और dy का multiplication, दोनों का, जैसे 13 इंटू 18, ये सब करते हुए, ये सारा ये column हमने, ये वाला डवलप कर लिए, अब ये मेरे पास आ गए, सारे summations भी मेरे पास है नीचे, आगे, simply, वो summations को यूज करते हुए, जैसी आप एक्स्प्रेस कर रखता है, एक्स बार कैसे निकाला, ये बार कैसे निकाला, और आर में मैंने substitute किया, तो आर में substitute करके, जो finally answer निकाला, वो ये है कि, आपका coefficient 0.78 approximate आता है, इस data की, जो मैंने आप से बात कही थी, वो देखि में यहां लिकर रखी है, कि correlation lies between minus 1 to plus 1, तो maximum value plus 1 fraction ही रहेगी हमेशा, अगर 0.9 यह से हो, तो approaching to 1 है, तो means perfect correlation कहलाता है, further reading की, अगर हम बात करें, मैं फिर से एक चीज़ आपको वहीं से दोहरा रहा हूँ, जो पिछली presentation में दोहरा ही है, पिछली presentation में जो आप से बात की है, उसी को दुबारा, कि mathematics की कोई भी आप किताब उठाएं, चैट 12th level की हो, कोई भी mathematics की या mathematics for chemist हो, कोई भी जैसी आप सा सिंपल फार्मुले चाहे, vectors हो, matrices हो, differential calculus हो, integral calculus हो, statistics के फार्मुले हो, differential equations के बारे में बात हो, simple फार्मुले आप लिस्ट आउट करिए, note-down करिए, उनको पढ़िए और उसका chemistry में कहां कैसे, क्या उप्योग होगा, क्या उप्योग है, क्या application है, उसको correlate करिए, chemistry के physical chemistry, group theory, spectroscopy क कुछ है, कई examples, जो डिसकस किये हैं, अभी तक की presentations में, उनके साथ, और फिर आप समझेए, कि mathematics for chemist paper क्यों कहां पे, किस लिए रखा गया, उसका उद्देश क्या है, जैसा अपना pattern है, design के हमने जो presentation अभी की, जो presentation आपके सामने हमने रखी, उसमें, जो आप से परिचे कराया, उसमें concepts आपको कहां तक समझाए, कहां तक अपन समझ पाए, उनको judge करने के लिए, कुछ एक questions आगे, assess yourself वाले section में, आपके सामने है, जैसे mean of the data, दे रखा हो, यह data है, मेरे पास raw data है, इसका mean निकालना है, कितनी items हैं, पहले इनको count करें, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस items हैं, और mean निकालने का simple raw data का हमें मालूम है, कि इन 10 से के 10 item को add करना है, upon 10 कर देना होगा, तो simply summation, यह सारा, x summation, x upon, and means, 3, जमा चार, जमा पांच, जमा चार, जमा चार, जमा पांच, जमा छे, जमा साथ, जमा आठ, जमा दो, जमा दस, पूरा जोड के upon 10 आप कर देंगे, तो you will get the mean, देखते हैं, क्लिक करके कौन सांसर बचता है, आंसर is 5.4, इस raw data, जो दे रखा है, इसका mean, आपके पास यह है, What is the mode of this data? Mode, यह जिसे raw data, एक example, अमने discuss किया था, उसी तरीका का यह question है, raw data, जो दे रखा है, इसका mode क्या है, इसमें आप count करें, इसमें अगर देखने में, आइटमस देखें, हमने कौन सी है, कितनी, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोड़ा, पंदरा आइटमस हैं, और जब इस पर नजर मारी, तो यह छे, यह छे, दो, यह छे, तीन, चार, यह पांच, पांच बार, यह छे, रिपीट हो रहा है, तो यह एक, डेटा जो है, तो फाइव टाइमस रिपीट हो रहा है, बाकि और कोई data जो इससे ज्यादा time repeat हो जीरो एक है, जीरो दो है, जीरो तीन है, एक एक ही है, दो बार है, साथ दो बार है, पाँच एक बार है, में छे ही है जो ऐसा data है, तो पाँच बार repeat हो रहा है, तो इसका mode देखें, क्या होना चाहिए? 6, बाकि जो गलत alternative से हो चले के, 6 इसका mode रहा, यह question आगे दिया हुआ है, in the straight line equation, y is equal to mx plus c, m is, what is m? ध्यान करें, जब least square fit वाली अभी method की चर्चा कर रहे थे, वहाँ पर हमने, y is equal to a plus bx की बात की थी, वहाँ a b था, यह coefficient m और c से हमने replace कर दिये हैं, here m is nothing but slope and c is intercept, मेरे हिसाब से इसका उत्तर इसका answer slope होना चाहिए, यह बाकि देखते हैं, क्लिक करके कौन से answer सही बचता है, कौन से answer गायब हो जाते हैं, yes, it is slope, तो यह ध्यान रहे, y is equal to mx plus c, y is equal to slope into x, पहला coefficient m slope है, plus c, c is intercept है, अब एक question यह इसमें जो दे रखा है, correlation coefficient में है, maximum value, अभी जब coefficient की हम calculation example के साथ समझाई थी, coefficient का formula डिसकस किया था भी, तो उसमें एक range आपके साथ share की थी, कि minimum, कितनी, maximum, कितनी, और आपको बताया था कि अगर 0.9 न 0.95 के around approaching to one value हो, correlation coefficient की, तो हम कहते हैं perfect correlation, तो maximum value one हो सकती है, मेरे साब से इसका सही, alternatives का सही उत्तर, एक होगा, बाकी अपन देखते हैं, क्लिक करके कौन सा उत्तर बचता है, कौन से चले जाते हैं, yes, it is a1, तो correlation coefficient may have maximum value one, एक से उपर correlation coefficient की value नहीं होगी, यदि आप कोई correlation कहीं experiment का निकाल रहे हैं data का, या कहीं कोई question solve करते हुए correlation निकाल रहे हैं, अगर एक से उपर जाती है value, means, आपकी calculation में कहीं ना कहीं कोई गलती है, उसको check करिए, for a perfect correlation, in the xy data, its value should approach, क्या, आप से चर्चा हो चुकी अभी, इसकी अगर xy data, सिफ और example हम experiment कर रहे हैं first order kinetics का, उसमें time के साथ, concentration के साथ, हमने data लिया, और हमने straight line graph draw किया, और correlation अगर हम देखना चाहें कि उसमें, concentration और time का क्या correlation आपस में रहा, या, हमने experiment किया, लेंबर बियर लॉका, इसमें concentration का, हमने absorbance के साथ data लिया, physical chemistry lab में, हम यह देखना चाहें कि इसमें आपस में क्या correlation रहा, या, say for example, हम research में थोड़ा सा बात करते हैं, QSAR studies कर रहे हैं, QSAR studies आप लोग organic chemistry उपढ़ते हैं, quantitative structure and activity relationship, वहाँ पर हमने किसी software का इस्तमाल करके, हमने कोई predicted activity निकाली किसी, किसी drug की, और laboratory में उसका हमने study किया, कि उसकी against some microbe activity क्या है, अब जो predicted रही और जो experimental data मेर पास है, उनमें आपस में क्या correlation है, वो correlation study करने के लिए, हमने correlation का formula में apply किया और निकाला देखी क्या होता है, तो perfect correlation data में हम तब मानेंगे, जब वो approaching to 1 होगा value, X और Y की correlation value 1 के approaching value, means, 0.9, 0.95 या approaching to 1, अगर उससे कम आ रहे हैं, तो means हम यह कहेंगे, कि वो perfect correlation नहीं है, देखिए, करके देखते हैं, Yes, it is 1. With this, मैं खतम करता हूँ अपने presentation, आपको धन्यवाद, Thank you, best of luck, आने वाले exams के लिए, मैं आशा करता हूँ, आप अच्छे से त्यारी करेंगे, और इस paper से संबंधित आपकी कोई समस्या नहीं होगी, यदि हो, यू में contact कर सकते हैं, अब इस paper में फिर से मैं बता दू, एक last time, कि आपको mathematics for chemistry, सिरफ इस लिए है, कि mathematics के कुछ concepts आप समझें, और उसका chemistry में क्या उपयोग है, उसका उपयोग आप समझें, चाहे वो lab में हो, चाहे वो theoretically हो, तो physical chemistry की problem से, या group theory, या quantum mechanics, या spectroscopy की problem से, कहीं पर भी आप study करें, तो हर एक का कहीं न कहीं कोई उपयोग, मैंने इन सारी presentations में cover किया है, प्रयास किया है, कोशिश की है, और आप से फिर से वही निवेदन कि आप mathematics की बुक से पढ़ें, concepts, formula, एक अत्र करें, जिन presentations में जो दी हैं, उनको list out करें, notes बनाएं, प्लस आगे उनको chemistry में correlate करते हैं, physical chemistry के books से पढ़ें, और उसका उपयोग समझें, अनुपयोग समझें, धन्यवाद, thank you, once again, best of luck.